राधे राधे, जय Shri Krishna. Welcome back to my YouTube channel preeti maheshwari और आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं आपके लिए एक थोड़ी अलग ड्रेस लेकर आई हूँ, वो है शालिग्राम भगवान की। अभी तक हमने जो है लड्डू गोपाल की और सभी भगवानों की ड्रेस देखी, तो मेरे पास एक रिक्वेस्ट आई थी, मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी जिसमें सभी भगवानों की ड्रेस दिखाई थी, तो उसमें शालिग्राम जी भी ने भी अपनी ड्रेस पहनी हुई थी। तो वहाँ पर एक रिक्वेस्ट आई थी कि मैम प्लीज़ शालिग्राम की भी जो है ये ड्रेस हमारे साथ शेयर करें। तो आज उन्हीं की रिक्वेस्ट पर जो है मैं शालिग्राम भगवान की ये ड्रेस लेकर आई हूँ, क्योंकि उन्होंने कहा कि मैम हमें तो पटके ही मिलते हैं गरम, तो हम वही पहना देते हैं, प्लीज़ आपने जो ड्रेस पहना रखी है वो भी शेयर करें। तो यहाँ पर देखिए मैं आपके लिए उसी डिमांड पर ये ड्रेस लेके आई हूँ जिसे बनाना बहुत ही आसान है। और ये सही बात है कि अगर हमें भगवान ने ये हुनर दिया है तो हमें उस हुनर का इस्तेमाल करना चाहिए और भगवान को अपने हाथों से जो है इस तरह की खूबसूरत ड्रेसेस बनाकर उनको पहनाना चाहिए। तो चलिए अब हम देखेंगे आज की वीडियो में कि हमें जो है शालिग्राम भगवान की ये ड्रेस कैसे बनाकर कंप्लीट करनी है। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियो डिज़ाइन आइडियाज़ कैसे लगते हैं। और जिस जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं, नहीं किया है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। और अगर आप शालिग्राम भगवान की जो है अलग तरह के डिज़ाइन भी देखना चाहते हैं इस छोटे से घेरे के अंदर ही, तो वो भी कमेंट बॉक्स में जो है कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मैं नेक्स्ट टाइम आपके लिए तरह तरह के शालिग्राम भगवान की ड्रेस में भी डिज़ाइन लेकर आऊँगी। और आज इस ड्रेस के साथ हम सीखेंगे मैचिंग की ये खूबसूरत सी हैट बनाना। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी शालिग्राम भगवान की एक नया ड्रेस का डिज़ाइन और साथ ही साथ एक पगड़ी स्टाइल। तो अलग अलग तरह की पगड़ियां हैट बनाकर हम शालिग्राम भगवान के लिए भी तैयार करेंगे। तो चलिए अब हम देखते हैं कि हमें शालिग्राम भगवान की जो है ये ड्रेस कैसे बनाकर कंप्लीट करनी है। तो यहाँ पर देखिए शालिग्राम की ड्रेस बनाने के लिए सबसे पहले आपको बस ये करना है, एक चेन लेनी है और चेन लेने के बाद अपने शालिग्राम के चारों तरफ इस तरह से राउंड रखें और आपको ये मेजरमेंट लेना होगा कि उनका आपका शालिग्राम जो है कितना बड़ा है। उनको रखने के लिए, उनके उनको वस्त्र पहनाने के लिए जो है जब आप उनको वस्त्र के अंदर रख बैठाएंगे तो ये वाला पार्ट आपको कितना बड़ा चाहिए। कि शालिग्राम का जो साइज होगा वो मैटर करेगा कि आपको ये चेन जो है कितनी बड़ी बनानी है। तो इस चेन को जो है मैंने अपने हिसाब से, अपने शालिग्राम के हिसाब से यहाँ पर जो है सोलह चेन बनाकर कंप्लीट करी है उनके इस तरह से घेरे के हिसाब से कि उनको कितनी चेन की जो है ड्रेस फिट आएगी। तो बस ये चेन का मेजरमेंट आपको अपने शालिग्राम के हिसाब से लेना होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है। देखिए बनाने के बाद इस तरह से हम गोल करेंगे और जो आपकी फर्स्ट चेन होगी यहाँ पर तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट चेन को इस तरह से पिक करना है यहाँ पर, यानी हमें इसको दोनों को आपस में जोड़ना है। तो जोड़ने के साथ साथ यहाँ पर देखिए सिंगल क्रोशिया से मैं कनेक्ट करूंगी तो ये सर्कल हमारा इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा। और इस ये ड्रेस को जो है बनाने का बस यही एक आसान सा तरीका है, क्योंकि हमें इसके अंदर बाजू तो ज़रूरत नहीं होती है शालिग्राम जी के लिए, बस हमें एक राउंड घेरा बनाना है। तो यहाँ पर देखिए एक ही चेन लेंगे और एक ही चेन लेने के बाद जहां पर हमने कनेक्ट किया है वहीं पर तीन बार इस तरह से एक, दो, तीन, तीन बार धागे को निकालेंगे, धागे को होल्ड करेंगे, सब में से निकालेंगे, होल्ड करें धागे को पिक करेंगे, दो, दो से एक करेंगे, एक की चेन लेंगे और ये जो हमने पफ बनाया है इस पफ के ठीक ऊपर हम अपना दूसरा पफ बनाएंगे, एक, दो, तीन, ये पफ बन गया। और उसके बाद जिस चेन में हमने ये नीचे वाला पफ बनाया था वहीं पर हम अपना एक पफ और बनाएंगे, एक, दो, तीन। धागे को होल्ड करेंगे, यहाँ पर देखिए दो पफ हो गए हैं, सब में से निकालेंगे, होल्ड करें धागे को पिक करेंगे, दो, दो से एक करेंगे, एक ही चेन लेंगे और एक ही चेन लेने के बाद यहाँ पर मैं अपनी दो चेन स्किप करूंगी, एक, दो, और थर्ड चेन के अंदर जो है इसको कनेक्ट करने के साथ साथ इसी तरह से जो है अपना पफ बनाऊंगी, जैसे हमने जो है अभी बनाया था। देखिए धागे को होल्ड करेंगे, सब में से निकालेंगे, होल्ड करें धागे को पिक करेंगे, दो, दो से एक करेंगे, एक ही चेन लेंगे और उसके ठीक ऊपर जो है हम इसी तरह से दोबारा पफ बनाते हैं, एक, दो, तीन। तो लास्ट में कंप्लीट हमें दो पफ से करना है। तो जहां नीचे हमने ये पफ बनाया वहीं पर एक पफ और बनाएंगे। ये सेम वैसे ही है जैसे मैंने आपको laddu Gopal ji का घेरे का बेस बनाना सिखाया है पफ के अंदर। तो ये देखिए दो पफ हो गए, धागे को होल्ड करेंगे, सब में से निकालेंगे, होल्ड करें धागे को पिक करेंगे, दो, दो से एक करेंगे, एक ही चेन लेंगे। तो पूरे ही सर्कल के अंदर इसी तरह से जो है दो दो चेन स्किप करते हुए हमें अपने ये पफ का इस तरह से कलियां बनाकर जो है कंप्लीट करनी है। तो यहाँ पर देखिए हमारा फर्स्ट राउंड बनकर कंप्लीट हो गया है और यहाँ कॉर्नर के ऊपर जो है यहाँ हम इसको स्लिम स्टिच से कनेक्ट कर देंगे। तो बीच का जो सर्कल है ये हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है। इसी जो है सर्कल के बीच में हमारे शालिग्राम जी विराजमान होंगे। और अब जो है हम इसका ऊपर का सेकंड राउंड बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर जो है सेकंड राउंड बनाने के लिए मैं अपना कलर चेंज करूंगी और अगर आप चाहें तो आप इसको सिंगल कलर के अंदर भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए अपना जो है यहाँ पर सबसे पहले मैं अपना कलर ऐड करूंगी, एक ही चेन लेंगे और उसके बाद अब इस एक पफ के ऊपर हमें दो पफ बनाने हैं। तो धागे को लेंगे, एक, दो, तीन, सब में से निकालेंगे, इस तरह से इसको कंप्लीट करेंगे, एक ही चेन लेंगे। ये जो हम पफ बनाते हैं इसके ठीक ऊपर अब हम एक और पफ बनाएंगे, एक, दो, तीन। अब दो पफ बनाने हैं हमें इस एक पफ के ऊपर। तो यहाँ पर जो हमारा जब इंक्रीज हम करते हैं तो हम तीन पफ से करते हैं, तो एक पफ हमारा ऊपर बन गया है। सेकंड पफ हम जहाँ नीचे वाला पफ बनाया है यहीं पर बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तो ये हमारे दो पफ हो गए हैं और तीसरा पफ हम पफ के इस कॉर्नर पर बनाएंगे, एक, दो, तीन। तो यहाँ पर हमें दो ही पफ बनाने हैं, तो हमारा ये जो तीन पफ का राउंड है वो एक ही बनेगा। धागे को होल्ड करेंगे और इन तीनों पफ के अंदर से निकालेंगे, होल्ड करें धागे को, पिक करेंगे, दो, दो से एक करेंगे, एक ही चेन लेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक पफ हमारा कंप्लीट हो चुका है और एक अभी इनकम्प्लीट है। और जब लास्ट में हम कंप्लीट करते हैं तो वो हम करते हैं दो पफ से। तो यहाँ पर देखिए एक पफ हमने ऊपर बना लिया, अब लास्ट वाला पफ जो है नीचे हम यहाँ पर बनाएंगे, एक, दो, तीन। धागे को होल्ड करेंगे, सब में से निकालेंगे, होल्ड करें धागे को पिक करेंगे, दो, दो से एक करेंगे, एक ही चेन लेंगे और आगे वाले पफ में ठीक इसी तरह से जो है एक पफ के ऊपर अपने दो पफ बनाकर हम अपनी इस ड्रेस का सेकंड राउंड बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा सेकंड राउंड भी बनकर कंप्लीट हो चुका है और यहाँ वापस हम कॉर्नर पर इसको स्लिम स्टिच से कनेक्ट करेंगे, एक ही चेन लेंगे। अब इन दो पफ के ऊपर जो है मैं तीन पफ बनाकर कंप्लीट करूंगी और वो मेरा लास्ट राउंड है इसके अंदर, क्योंकि मेरे शालिग्राम जी जो हैं छोटे हैं तो मैंने इसके तीन ही राउंड बनाए हैं। बड़े हैं, आप उनका बड़ा घेरा बनाना चाहते हैं तो इसी तरह से जैसे मैंने एक के ऊपर दो बनाए और दो के ऊपर अब मैं तीन बनाऊंगी, आप तीन के ऊपर चार इस तरह से बनाते हुए जो है अपनी इस ड्रेस को बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। तो देखिए धागे को बड़ा करेंगे और यहाँ कॉर्नर पर अपना एक पफ निकालेंगे, धागे को होल्ड करेंगे, सब में से निकालेंगे, होल्ड करें धागे को, पिक करेंगे, दो, दो से एक करेंगे, एक की चेन लेंगे और इस एक पफ के ऊपर हम अपना एक और पफ बनाएंगे और सेकंड वाला पफ, जैसा मैंने आपको कहा कि इंक्रीज हम तीन तीन पफ से करते हैं, तो जब हमने दो पफ बनाए थे तो हमारा एक राउंड तीन पफ का बना था। अब हमें दो के ऊपर तीन बनाने हैं तो यहाँ पर तीन पफ के हमारे दो राउंड बनेंगे और लास्ट में हम दो से कंप्लीट करेंगे। बस इसी तरह से आप घेरे को बड़ा कर सकते हैं। फोर्थ राउंड के अंदर आपके तीन राउंड तीन तीन के बनेंगे, लास्ट में दो से कंप्लीट कर दें। तो बहुत ही आसान है इस ड्रेस को बनाना। देखिए सेकंड राउंड हम यहाँ नीचे वाले पफ के साइड में निकालेंगे, जहाँ से नीचे वाला पफ था वहीं पर निकाला है हमने, और दूसरा वाला जो है थर्ड पफ हम यहाँ कॉर्नर पर निकालेंगे, एक, दो, तीन। तो यहाँ पर हमारे तीन पफ हो गए। धागे को होल्ड करेंगे, सब में से निकालेंगे, होल्ड कर धागे को पिक करेंगे, दो दो से एक करेंगे, एक की चेन लेंगे और यहाँ पर जो है अब ऊपर की तरफ दोबारा हम एक पफ बनाएंगे, एक, दो, तीन, और दूसरा पफ यहीं पर नीचे बनाएंगे जहां पर हमने लास्ट करा है, एक, दो, तीन, और तीसरा पफ हम अपने इस पफ के कॉर्नर पर बनाएंगे, एक, दो, तीन। तो ये हमारा सेकंड राउंड है थर्ड पफ का, तीन पफ का। धागे को होल्ड करेंगे, सब में से निकालेंगे, होल्ड करें धागे को पिक करेंगे, दो, दो से एक करेंगे, एक की चेन लेंगे। तो यहाँ पर हमारे तीन तीन पफ के दोनों राउंड बन चुके हैं। लास्ट में अब हम दो से कंप्लीट करेंगे, तो धागे को लेंगे और ऊपर की तरफ अपना एक पफ बनाएंगे और दूसरा पफ यहाँ नीचे कॉर्नर पर बनाएंगे, तीन। ये दो पफ हो गए। धागे को होल्ड करेंगे, सब में से निकालेंगे, होल्ड करें धागे को पिक करेंगे, दो, दो से एक करेंगे, एक की चेन लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारे दो पफ के ऊपर अब तीन पफ बनकर कंप्लीट हो चुके हैं। तो यहाँ पर सभी तरफ जो है राउंड में मैं इसी तरह से जो है इसको बनाकर कंप्लीट करूंगी। और यहाँ पर देखिए इस जो ड्रेस मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ बिल्कुल सिंपल डिज़ाइन है। अगर आप शालिग्राम भगवान की ड्रेस में भी डिफरेंट डिज़ाइन देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आगे आने वाली वीडियोस में मैं शालिग्राम की इन छोटी-छोटी ड्रेस के अंदर भी आपको बहुत ही प्यारे और छोटे-छोटे डिज़ाइन लेकर जो है आऊँगी। तो ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि आप शालिग्राम की भी डिफरेंट डिज़ाइन की भी जो है ड्रेसेस देखना चाहते हैं या। तो लास्ट में इसी तरह से बनाते हुए जो है हम अपने इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर देखिए ड्रेस तो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है। मैंने यहाँ पर खाली इसके तीन ही राउंड बनाए हैं। और जैसा मैंने आपको कहा कि आपके शालिग्राम जी अगर बड़े हैं या आपको बड़ा घेरा बनाना है तो इसी तरह से राउंड बढ़ाकर आप इसको कितना भी बड़ा बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। और अब बारी है हमारी हेड बनाने की। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्रोशिया को हम गोल घुमाएंगे धागे में इस तरह से। गोल घुमाने से क्या होता है, हमारे बीच में ये एक सर्कल बनकर इस तरह से कंप्लीट हो जाता है। इसी सर्कल के अंदर जो है हमें अपना वर्क करना है। यहाँ पर देखिए धागे को नीचे से निकालेंगे और एक, दो, यहाँ पर मैं इस वाली जो हैट को बनाऊंगी ये मैं बनाऊंगी हाफ डबल क्रोशिए से, क्योंकि हमारे शालिग्राम जी जो है छोटे ही होते हैं और प्रॉपर जो है हैट की फिनिशिंग देने के लिए यहाँ मैं हाफ डबल क्रोशिए से ही बनाऊंगी। धागे को लेंगे, होल के अंदर से देखिए इस तरह से निकालेंगे, तीन है, तीनों में से एक साथ निकाल देंगे, ये हमारा हाफ डबल क्रोशिया कहलाता है। तो ये हमारे दो हो गए, स्टार्टिंग में हमने दो की चेन ली थी, एक वो हो गया। और इसी तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए मैं यहाँ पर ये देखिए इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाना है पूरे सर्कल के अंदर और ये मैं बनाऊंगी आठ बार। तो आपके जितने भी बड़े शालिग्राम जी हो आपको उसी हिसाब से ये जो है सर्कल में हाफ डबल क्रोशिया लेने होंगे। आपके शालिग्राम जी बड़े हैं तो आप यहाँ पर डबल क्रोशिया से भी जो है इस फर्स्ट राउंड को बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर टोटल आठ बार मैं इसी तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाऊंगी। तो इसी तरह से बनाते हुए आप भी जो है अपने इस राउंड को कंप्लीट करें। तो यहाँ पर देखिए हमारा ये राउंड जो है बनकर कंप्लीट हो चुका है। मैंने आठ बार हाफ डबल क्रोशिया बना लिया है और जो फर्स्ट हमारी दो की चेन थी वहाँ कॉर्नर पर हम इसको सबसे पहले तो इस तरह से कनेक्ट करेंगे और ये नीचे वाला धागा जो है हम पीछे की तरफ पुश कर कर खींच देंगे तो ये बीच का होल जो है भर जाता है। यहाँ पर वापस मैं दो की चेन लूँगी और यहाँ पर जहाँ पर हमने ये वाला कनेक्ट किया है वहीं पर एक बार दोबारा हाफ डबल क्रोशिया बनाऊंगी और आगे वाली चेन में एक बार बनाऊंगी हाफ डबल क्रोशिया। यानी ये जो हमने आठ चेन बनाई है इनके अंदर एक चेन में तो हमें दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाना है और यहाँ पर देखिए आगे वाली चेन में मैं दो बार बनाऊंगी और आगे वाली नेक्स्ट चेन के अंदर एक बार। इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए हमें सेकंड राउंड कंप्लीट करना है। बस हमें इस राउंड में यही ध्यान रखना है कि एक चेन के अंदर तो हम दो बार बनाएंगे हाफ डबल क्रोशिया और एक चेन के अंदर एक बार बनाएंगे। तो यहाँ पर इसी तरह से जो है मैं सेकंड राउंड बनाकर कंप्लीट करूंगी। ये सेकंड राउंड भी हमारा कंप्लीट हो चुका है और जो आगे वाली हमारी सेकंड चेन है यानी जो चेन है उसका जो सेकंड वाला ये चेन है क्रोशिया वहां पर स्लिम स्टिच से कनेक्ट करेंगे। एक दो की चेन लेंगे। अब हमें आगे के जितने भी राउंड बनानी है यानी हमें शालिग्राम जी के लिए जितनी भी हाइट चाहिए आपको जितनी भी हाइट उनकी रखनी है उतनी जो है आपको ये वाली हाफ डबल क्रोशिया की लाइन बनाकर कंप्लीट करनी होगी हाइट में, क्योंकि अब हमें कुछ भी इंक्रीज नहीं करना है, आगे तक कहीं पर भी हम इंक्रीज नहीं करेंगे। बस फर्स्ट राउंड में हमें जितनी भी चेन लेनी है उसके सेकंड राउंड में हम एक चेन में इंक्रीज करते हैं, एक में एज it is रहने देते हैं। जैसे मेरी आठ हाफ डबल क्रोशिया की चेन थी स्टार्टिंग में और सेकंड राउंड के अंदर मेरी चार जो है बढ़ गई है, चार के अंदर मैंने दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाया और चार के अंदर एक एक बार, तो इस तरह से ये टोटल हो चुकी है बारह। तो इसी तरह से बनाना है आपको। और थर्ड राउंड के बाद थर्ड फोर्थ फिफ्थ जितने भी राउंड यानी जितनी हाइट मैंने आपको कहा बनानी है वो सेम तरीका रहेगा, यानी हर चेन को हम पिक करेंगे, इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। तो आगे के जितने भी राउंड आपको बनाने हैं इसके चार पांच वो इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करें। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपनी हेड के जो है चार राउंड बनाए हैं, यानी थर्ड राउंड मैंने आपको बताया था, उसके बाद मैंने एक ही लाइन बनाई है। बाकी आप अपने हिसाब से जो है इसकी हाइट बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। और लास्ट राउंड जो है मैं इसका वाइट कलर से बनाकर कंप्लीट करूंगी।
और ये जो है देखिए मैंने हेड बनाई है, बाकी आगे मैं जब नेक्स्ट डिज़ाइन लेकर आऊँगी आपके लिए शालिग्राम जी की ड्रेस का, तो वहाँ पर हम सीखेंगे पगड़ी साथ में बनाना। तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको मेरी डिज़ाइन वीडियोस कैसी लगती हैं, आइडियाज़ कैसे लगते हैं। और यहाँ पर देखिए अब हमें कुछ नहीं करना है। सबसे पहले हमने अपना वाइट कलर ऐड कर लिया है और जिस चेन में हमने यहाँ पर कनेक्ट किया है वहीं पर देखिए हम तीन बार जो है इस तरह से डबल सॉरी डबल क्रोशिया बनाएंगे। हाँ, तो यहाँ पर देखिए एक बार बनाया, तीन तीन बार बनाना है। तो ये देखिए दो बार बनाया, उसी चेन में हम बना रहे हैं एक ही चेन में, और ये बनाया हमने तीन बार। अब जो आगे वाली चेन है उसको पिक करेंगे और इसी तरह से जो है उसके अंदर भी तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। तो हर चेन को पिक करते हुए बस आपको यही करना है इस हेड को बनाने के लिए। बहुत ही आसान है इस हेड को बनाना। यहाँ पर हर चेन के अंदर इस तरह से तीन तीन बार हम डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे और अपने इस फाइनल राउंड को जो है बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारी छोटी सी क्यूट सी हेड बनकर कंप्लीट हो गई है। और जो स्टार्टिंग में हमने यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाया था तो उसकी जो थर्ड चेन होगी वहाँ पर ऊपर की तरफ हम इसको स्लिम स्टिच से कनेक्ट कर देंगे। तो ये राउंड देखिए हमारा बनकर कंप्लीट हो जाएगा। तो ये थी हमारे शालिग्राम भगवान की एक बहुत ही आसान सी, बहुत ही आसानी से बनने वाली और कम समय में बनने वाली ड्रेस, जिसे आप मुश्किल से 10 या 15 मिनट में जो है बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मुझे वीडियो बनानी होती है, आपको बताना होता है, तो उसमें थोड़ा सा समय जाता है। बाकी आप अगर इसको वैसे बनाने बैठेंगे तो 10 से 15 मिनट के अंदर आप जो है शालिग्राम भगवान की ये ड्रेस बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। और जैसा मैंने कहा कि कुछ लोग जो है पटका पहना देते हैं या कुछ लोग क्या करते हैं लड्डू गोपाल की ड्रेस को बाजू मोड़ देते हैं और बीच में शालिग्राम जी को इस तरह से विराजमान कर देते हैं। तो देखिए मैंने आज आपके साथ एक सेपरेट वीडियो जो है शेयर करी है शालिग्राम भगवान की ये अलग से, जिसके अंदर बहुत ही आसान मैंने जो है डिज़ाइन बताया है। ये बिल्कुल सिंपल घेरा है, इसके अंदर जैसा आपने मेरे थंबनेल में भी देखा होगा कितने खूबसूरत लगते हैं शालिग्राम भगवान जी। तो इसी तरह से देखिए आप अपने हाथों से उनके लिए एक प्रॉपर ड्रेस बनाएं और उनको पहनाएं, क्योंकि जो अपने हाथ की सेवा होती है उससे जो भगवान प्रसन्न होते हैं उससे तो अच्छी कोई बात ही नहीं है। इस तरह की जो है प्रॉपर ड्रेस बनाएं और उनको पहनाएं। आपको मेरी ये वीडियो आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना देखिए आपको ये ड्रेस कैसी लगी और आप आगे इसी ड्रेस के अंदर और भी डिज़ाइन देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और जिस जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसी तरह की और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। तो मिलेंगे आने वाली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्णा।